Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो लेक्चर नंबर फोर स्टार्ट करते हैं। कल हम लोगों ने ये पेपर स्टार्ट किया था साइंस का PRACTICE PAPER कहेंगे इसको। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 27 तक पहुँच गए थे। आज क्वेश्चन नंबर 27 के आगे चलेंगे, तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 से। क्या कहा गया है? P Q and R, P Q and R are three elements. यहाँ पे बोला गया है पी क्यू आर जो है थ्री एलिमेंट्स हैं। P Q R are three elements which are undergo chemical reaction according to the following question, जिसमें एक केमिकल रिएक्शन हो रही है। तो आपको बताना है, देखिए आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, आपको बताना है कि ये जो क्वेश्चन दिए गए हैं, नंबर वन है which element is the most reactive, second है B part which element is the most least reactive, and third part है state the type of the reaction listed above. तो आपके सामने ये रिएक्शन दी गई है, आपको बताना है सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन है, सबसे लेस रिएक्टिव कौन है, और ये टाइप ऑफ रिएक्शन कौन सी दी गई है। चलिए स्टार्ट कीजिए कि सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन है, सबसे लेस रिएक्टिव कौन है, और ये टाइप ऑफ रिएक्शन कौन सी है। स्टार्ट कीजिए इसको बताना क्या होगा इसका आंसर। चलिए तो देखते हैं इसका आंसर कौन सा। देखिए कहा गया सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन है, तो देखिए सबसे ज्यादा रिएक्टिव यहाँ पे P है, क्योंकि P जो है Q को और R को दोनों को ही रिप्लेस कर रहा है। देखिए इस रिएक्शन में जो P है यहाँ पे P जो है R को भी रिप्लेस कर रहा है, और नीचे वा-, ऊपर वाली रिएक्शन में देखिए P किसको रिप्लेस कर रहा है, Q को। तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव यहाँ पे क्या आंसर होगा, P होगा। ओके, तो पहला आंसर है most reactive metal is Q। अच्छा एक मिनट, एक मिनट, कुछ मिस्टेक हो गई यहाँ पे। मोस्ट रिएक्टिव मेटल Q, क्या Q रिप्लेस कर रहा है? देखो हाँ भाई Q P को रिप्लेस कर रहा है, P Q को नहीं। एक्चुअली रिप्लेसमेंट किसका देखा जाता है, मेटल का रिप्लेसमेंट देखा जाता है और करस्पॉन्डिंग साल्ट से। तो ये इसका सोल्यूशन है, सॉल्ट सोल्यूशन है। तो Q रिप्लेस कर रहा है P को, और यहाँ पर Q रिप्लेस कर रहा है किसको, R को। मतलब Q जो है P और R दोनों को रिप्लेस कर रहा है, तो Q रिएक्टिव हो ना। तो नंबर वन पे कौन रिएक्टिव होगा, Q। ओके, नंबर टू पे देखो यहाँ पे P ने रिएक्टिव कर दिया किसको, R को। ओके, P ने किसको कर दिया, R को, और R ने तो किसी को रिप्लेस नहीं करा है। तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव ऑर्डर में कौन तेज है, P है, Q है। Q के बाद कौन है, P है, और P के बाद कौन है, R। मतलब सबसे स्ट्रॉन्ग यहाँ पे रिएक्टिव जो होगा Q होगा, फिर P होगा, फिर R होगा। तो आंसर देखते हैं, देखिए यहाँ पे आंसर क्या है, most reactive metal is Q as it replace both P and R from their compound. बिल्कुल सही बात है। अच्छा ध्यान रखिएगा, कंपाउंड को देखिएगा और कौन रिप्लेस कर रहा है वो मेटल होगा। तो नजर गड़ाइएगा किसमें, मेटल पे, क्योंकि जो मेटल रिप्लेस करेगा वो होगा हाईली रिएक्टिव, समझ गए ना। हाँ, दूसरा देखिए एलिमेंट आर जो है लीस्ट रिएक्टिव है, क्योंकि it has been replace by both P and Q। और ये रिएक्शन भाई कौन सी होती है, डिस्प्लेसमेंट, ये तो सबको पता है कि ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होती है। डन। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। ये देखिए, ये तो हो चुका, खैर क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, ये तो मैं बोल चुका हूँ एग्जाम में आपको आएगा, इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग है ना। चलिए तो क्या कह रहे हैं इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग के बारे में, देखिए कैथोड है और ये आपके पास में एनोड दिया है, कैथोड दिया है, एनोड दिया है। अब देखते हैं identified, identify the cathode and anode made up of. देखिए कह रहा है कि आइडेंटिफाई करो कि कैथोड जो है और एनोड है किससे मिलकर के बना होता। तो देखिए एनोड के नीचे मड है, तो एनोड किससे मिलकर के बना होगा, इंप्योर कॉपर से। किससे मिलकर बना होगा, इम्प्योर कॉपर से। और कैथोड किससे मिलकर बना होगा? बिल्कुल सही, बस ये पहचानना है। नेम द प्रोसेस अकर्स, इसमें जो प्रोसेस होती है कौन सी है? इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग, बिल्कुल सही बात है। इसके अंदर जो प्रोसेस हुआ करती है वो इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग है, ठीक है। This process called electrolytic refining. Write the important application of this process. भाई एक मेटल को साफ करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, है ना। इसका refining of impure metals, impure metal को साफ करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। बोलो बच्चों, क्लियर एकदम? चलिए तो इसके आंसर तीनों को देख लीजिए। Anode is made of the impure copper, whereas the cathode is the strip of the pure copper, है ना। The process known as the process is known as electrolytic refining. This method is widely used for the refining impure metal. चलिए क्वेश्चन नंबर 19, 29 आते हैं जो कि प्योर बायो का है। मैं पढ़ देता हूं, करना तो आप लोग को है। State the, state the unit of excretory system, write the step of the formation of the removal of the urine. मतलब कि आपको यूनिट ऑफ एक्सक्रीटरी सिस्टम की यूनिट आपको बतानी है कि एक्सक्रीटरी सिस्टम की यूनिट्स क्या-क्या हुआ करती हैं, ओके। और उसके बाद में आपको इसके फंक्शन लिखने हैं। तो बच्चों एक बड़ा क्वेश्चन है और इसको आपको लिखने का आना चाहिए तरीका। तो आइए देखते हैं इसका पूरा सोल्यूशन, ये आपके सामने है, देख लो भाई अच्छे से प्यार से। ये देखिए, हाँ, each kidney is made up of the thousand of tiny filtration unit और ट्यूबुलस कॉल्ड नेफ्रॉन, है ना। तो सारी की जो किडनी होती है वो सब छोटे-छोटे, अ, बनी होती है फिल्ट्रेशन यूनिट से, जिसको हम नेफ्रॉन बोलते हैं। And it is the structural and functional unit of the kidney. तो किडनी की जो सबसे छोटी यूनिट क्या होती है? नेफ्रॉन होती है। Blood at high pressure travels into these tubules by blood capillaries and called glomerulus, है ना, which are surrounded by the cup shaped capsule called Bowman capsule. Formation and removal of the urine takes place by the following process. इस तरीके से जो यूरिन होता है छनता है और फिर बाहर आता है, है ना। Ultra filtration occurs the glomerulus under the high pressure of the force by many substances dissolved in the blood into the Bowman's capsule. The blood then passes through the tubular part of the nephron.
sir ऐसे ही लिखना पड़ेगा
हाँ बिल्कुल ऐसे ही लिखना पड़ेगा, नहीं जरूरी नहीं कि आप एरो लगाओ, बट ये बहुत इंप्रेसिंग है बच्चों। ऐसे जो लिखा गया ना ये बहुत इंप्रेसिंग है कि ऐसे के बाद इस तरीके से हो रहा है, तो बड़े आराम से समझ में आ रहा है, बिल्कुल लिख सकते हैं।
नहीं लिखना तो लिख लें हम।
आप लोग के पास सोल्यूशन भी दे रखा है मैंने।
अबे तो कैसी बात है।
बोलिए कोई दिक्कत तो नहीं है ना, इसको कर लोगे, कर लेंगे इसको ना।
टाइम देना।
चलिए अगला पार्ट चलते हैं, लास्ट वाला part. Urine is stored in the urinary bladder until the pressure of the expanded bladder causes the urges to pass it through the urethra. ठीक है, तो यहाँ तक हो गया है पूरा पार्ट। अब इसका और वाला पार्ट देख लेते हैं, क्या आया है और वाला part. Describe the role of the heart, heart का रोल डिस्क्राइब करो, लिम्फ का and blood vessel in the circulatory system. चलो भाई हार्ट का रोल बताना है, लिम्फ का रोल बताना है और ब्लड वेसल का रोल बताना है कि इसमें सर्कुलेटरी सिस्टम में आपको रोल बताना है। यस देखिए, तो ये हार्ट का रोल दिया है, ये लिम्फ का रोल दिया है और ये किसका रोल दिया है? ब्लड वेसल्स का। तो heart is a muscular pump, it pushes the blood into the blood vessels. It has four chambers separated by the septum to prevent the mixing of the oxygenated and deoxygenated blood. Lymph क्या होता है? Lymph, it is a colorless fluid, uh, colorless fluid that present between the tissues. It carries digested and absorbed food from intestine. It drains excess fluid from the extra, extracellular space back to the blood. Blood vessels, these are the tube-like structure which transport the blood between the heart and different part of the body. Okay, these are the three types, example arteries, veins and capillaries. ठीक है ना, तो इसके बारे में तो आप बड़े आराम से जानते हो कि ब्लड वेसल्स है ना, वो इसको तो नस बोलते हैं मेरे ख्याल से हिंदी में सीधे, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, जो कि ऑप्टिक्स का क्वेश्चन है। इसको एक बार आप लोग पहले से पढ़ लीजिए, फिर मैं पढ़ता हूँ। क्वेश्चन नंबर थर्टी एक बार देखिए, आराम से पढ़िए इसको।
Yes
देखिए क्वेश्चन करते हैं, क्या लिखा है, Sita want to have an image of the double size. तो सबसे पहली बात यहाँ पे मैग्निफिकेशन आपको बोल दिया गया कितना डबल, मतलब सबसे पहले एम की वैल्यू टू ले लो यहाँ पे। एम इक्वल टू लेंस के लिए कितना होता है, आई अपॉन ओ होता है ना। Size of image upon size of object equal to कितना है, टू दिया गया है। और लेंस के लिए क्या होता है, M equal to minus V by U होता है कि नहीं होता है?
yes
lens के लिए माइनस नहीं आता है, ओनली we by you आता है। ओके, हाँ, मिरर के लिए माइनस आता है, लेंस के लिए प्लस आता है। यस, तो क्या कह दिया, ऑब्जेक्ट बाय यूजिंग अ कॉन्वर, देखो डबल इमेज बना रहा है और कन्वर्जिंग लेंस। तो भाई साहब कन्वर्जिंग मतलब कौन सा लेंस है, कॉन्वेक्स, क्योंकि कॉन्वेक्स लेंस क्या करता है, कन्वर्स करता है। तो मतलब यहाँ पर आपने कॉन्वेक्स लेंस का इस्तेमाल कर रखा है। और बच्चों कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव होती है। क्या होती है, पॉजिटिव। और फोकल लेंथ टेन सेंटीमीटर, चलो एफ का भी पता चल गया कि एफ कितनी है, plus ten centimetre. Specify the range distance where the object can be place from the mirror, मतलब भाई साहब आपको यू की वैल्यू निकालनी है, आपको यू की वैल्यू निकालनी है। Ray the draw the ray diagram, तो रे डायग्राम इसमें ड्रॉ कर दो इमेज फॉर्मेशन का। State one use of the above lens, convex lens का एक यूज किसके लिए किया जाता है, है ना, मैग्नीफाइंग ग्लास में भी यूज किया जाता है, और रिफ्लेक्टर मतलब इसको रेस को फोकस करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना।
sir और किसमें यूज होता है?
आ, अगर कॉन्वेक्स लेंस की आप बात करें तो मैग्नीफाइंग करने के लिए डॉक्टर्स लेंस के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना, डेंटिस्ट वगैरह इस लेंस का भी इस्तेमाल करते हैं। चलिए आइए देखते हैं, माइक्रोस्कोप में भी इसका इस्तेमाल हुआ है, माइक्रोस्कोप में भी इस लेंस का इस्तेमाल होता है। आइए देखते हैं, देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो एफ की वैल्यू टेन दे दी गई है, यू आपको निकालना है, एम आपको देखिए कितना है, वी अपॉन यू होता है कि नहीं होता, और v upon U equal to कितना है, टू। तो आप लिख सकते हैं we equal to कितना हो गया, टू you, वो भी प्लस में, we equal to कितना हो जाएगा, टू you. Okay, चलिए अब वैल्यू पुट करते हैं यहाँ पे। तो फॉर्मूला होता है one upon F equal to one upon V minus one upon U. So one upon F equal to one upon V minus one upon U. अब देखिए लेंस के केस में मैग्नीफाइंग इमेज दो बार बनती है कॉन्वेक्स के केस में। एक तो जब ये जो हुआ करता है, एक तो जब ये ऑब्जेक्ट जो होता है फोकस के पीछे हुआ करता है। कब होता है? जब फोकस के पीछे।
फोकस के
उस समय आपकी जो इमेज बनती है, उस समय आपकी इमेज जो बनती है वो रियल बनती है और साथ ही साथ इन्वर्टेड बनती है। बोलो हाँ या ना?
Yes sir.
Yes. तो एक केस तो वो हुआ करता है जब आपकी इमेज जो होती है रियल बनती है और क्या बनती है? इन्वर्टेड बना करती है। बोलिए यस की नो?
Yes.
दूसरा केस ये होता है कि आपका ऑब्जेक्ट अगर फोकस के अंदर हो तो आपकी जो इमेज बनती है वो वर्चुअल बनती है। बोलिए बनती कि नहीं बनती है?
Appear to me.
हाँ, अपीयर टू बी मीट। तो आपकी इमेज जो हुआ करती है वर्चुअल बनती है। बोलिए हाँ है ना? तो यहाँ पर v के दो केस बना के आप सॉल्व कर सकते हैं। एक देखिए आपका जो है v जो है इस तरफ मिल सकता है v आपका, अगर इस तरफ मिलेगा तो v आपका क्या होगा? पॉजिटिव होगा। बोलिए हाँ या ना? और अगर आपका v इस तरफ मिलेगा तो v क्या होगा? बोलिए Negative होगा।
Negative.
अगर आपको v इस तरफ मिलेगा तो v negative होगा। तो हम दो केसेस में v लेकर के चल रहे हैं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, क्योंकि दो केस बनेंगे तो पॉजिटिव के देखिए v equal to plus two U, मतलब जब आपकी इमेज इस तरफ बन रही है, जब आपकी इमेज उल्टी बन रही है तो one upon v minus one upon u solve करके u equal to कितना आ गया?
Negative.
माइनस फाइव। कितना आ गया?
Minus five.
तो फर्स्ट केस में आपका जो ऑब्जेक्ट है वो देखिए कहां पर रखेगा? माइनस फाइव पर। कितना रहेगा? माइनस फाइव पर। बोलिए समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? फर्स्ट केस में आपका ऑब्जेक्ट कितना रहेगा? माइनस फाइव पे। तो ये देखिए आपका पहला केस बन रहा है, ये माइनस फाइव की डिस्टेंस पर अगर आपका ये माइनस फाइव मतलब इस तरफ बैक साइड, माइनस फाइव मतलब बैक साइड इधर की तरफ, अगर पांच सेंटीमीटर इधर की तरफ रहेगा तभी तो भाई ओरिजिन से मेजर करोगे माइनस फाइव तभी तो आएगा ना, क्योंकि डिस्टेंस कहाँ होती है? निगेटिव होती है ना यू। हाँ, तो यू आपका कितना आ गया है? माइनस फाइव। बोलिए क्लियर है? तो आपका जो इमेज बनेगी कैसी बनेगी?
Clear.
रियल एंड इन्वर्टेड। कैसी बनेगी?
Real and
real and inverted. बोलो कोई दिक्कत?
no.
हाँ बताइए।
दूसरा केस है बेटा, ये वाला बता रहा है।
चलिए क्लियर है?
क्या पूछ?
बोलो क्लियर है?
हाँ सर।
हाँ, दूसरा केस देखिए, अब v equal to minus two u, v equal to कितना? Minus two u, v equal to कितना?
Minus
minus two you. मतलब जो इमेज बन रही है आपकी v negative में है, नेगेटिव मतलब किस तरफ रहेगी? इस तरफ बनेगी। बोली हाँ या ना? तो अगर आपकी जो इमेज है वो ऑब्जेक्ट की साइड में बनेगी तो कैसी बनती है? वर्चुअल। कैसी बनती है? वर्चुअल। तो फॉर्मूला पुट कर दीजिए, one upon F equal to one upon V minus one upon U. बोलिए सॉल्व करने पर कितना आ गया? U equal to minus minus fifteen आ गया।
minus five fifteen.
तो दो आंसर आ चुके हैं हमारे पास, एक आया माइनस फिफ्टीन आया है और एक माइनस फाइव आया है।
डबल चाहिए थी ना सर तो, तो ये वाला काम आएगा।
यस, तो दोनों केसेस में डबल आएगी।
इसमें तो ना आए डबल।
क्यों नहीं आएगी डबल? वो दिख रहा है ऐसा डायग्राम, उसने लोकल बना रखा है डायग्राम।
नहीं ऐसे बनती है,
नहीं बनेगी ऐसी, ऑब्वियसली बनती है, डबल भी बनती है, क्यों नहीं बनती? इस तरफ बड़ी नहीं बनती क्या? बनती तो है, इस तरफ बनती होगी तो बड़े में डबल भी तो आएगा ना।
बनती होगी
बिल्कुल एग्जैक्टली। तो दो आंसर है। डायग्राम पे मत जाओ, डायग्राम एग्जैक्टली नहीं बना क्लियर। डायग्राम ने केवल बता दिया कि ये होता है, उसने एग्जैक्टली डायग्राम मेजरमेंट लेके नहीं बताया। देखो कहीं पर भी मेजरमेंट नहीं लिखा कि पांच है पंद्रह है, ये सब कुछ नहीं लिखा। अब देखा जाए तो वैसे तो ये देखो आपको ये, ये छोटा दिख रहा है और ये क्या दिख रहा है? बड़ा, और है उल्टा।
बड़ा
यहाँ पे ये पांच है और ये कितना है?
दस पंद्रह।
पंद्रह। बोलिए सो नो? तो दिखने पे मत जाइए। अरे हाँ भाई, अरे भाई साहब आप देख लो ना, लिखने पे मत जाओ ना, देखो ना, पहला वाला जो केस है वो किसका है? रियल का है।
पाँच पंद्रह माइनस
पहला वाला केस किसका है?
वन लिखा माइनस
अरे केस वन, ये डायग्राम इसके अकॉर्डिंग नहीं है ना, ये डायग्राम इसके अकॉर्डिंग नहीं है, ये जो सेकंड वाला डायग्राम इसके अकॉर्डिंग नहीं है, इसके, इसको मत सोचो कि इसने पहला ये किया तो पहला ये है, दूसरा किया तो ये। आप खुद अंडरस्टैंडिंग लगाओ कि भाई साहब इस तरफ रियल बना है तो इस तरफ रियल बना तो वी इसके लिए क्या होगा, पॉजिटिव नहीं होगा?
हम्म। हाँ।
हाँ तो वी पॉजिटिव वाला केस कौन सा, पहला केस है, देख लीजिए, यस और नो, तो फर्स्ट केस ये वाला बनेगा, यस और नो, और सेकंड केस ये वाला बनेगा।
देखिए यस
बोलो समझ में आया कि नहीं आया? हाँ तो उसको देख करके पहचान लो, उसके डायग्राम के सीरियल नंबर पे मत जाओ कि कौन सा क्या बना हुआ है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाँ, based on the image formation of case one, converging lens can be used as the magnifying glass. तो इस कंसेप्ट का यूज करते हुए ये वाले का फर्स्ट वाला, इसको यूज करते हुए किसमें यूज होता है इसका मैग्नीफाइंग ग्लास।
ग्लास
डन, आगे समझ में।
Yes sir.
चलिए एक बार इसको देख लीजिए जी भर के आँखों से, फिर इसके बाद आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, an object of 30 centimetre tall placed in a principal axis of the convex lens. लो भाई फिर से कॉन्वेक्स लेंस आ चुका है और इस बार ऑब्जेक्ट की आपको साइज दी गई है, मतलब ओ आपको दिया गया है, ओ इक्वल टू कितना, हाँ एच ओ बोलते हैं, एच ओ इक्वल टू कितना बोलते हैं, 30 सेंटीमीटर, यस और no, H equal to 30 centimetre placed on the principal axis of the convex lens and 60 centimetre tall images formed on the screen.
Yes sir.
वाह भाई साहब, मतलब एच डैश की वैल्यू कितनी दी है, 60, है ना, 60 centimetre. Screen placed at a distance of 40 centimetre from the object, from the object. देखिए, देखिए यहाँ पर ये जो डिस्टेंस है ये लेंस से नहीं है, ये स्क्रीन की डिस्टेंस किससे है, ऑब्जेक्ट से। धोखा देगा क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर जो इमेज डिस्टेंस, डिस्टेंस जो बन रही है वो किससे बन रही है, object से।
Object
किसकी, screen की।
image
किसकी बन रही है, स्क्रीन की। हाँ भाई साहब, what is the position of the image form by the lens, आपको बताना है कि इमेज जो बन रही है उसकी पोजीशन क्या होगी।
पाँच
ये क्वेश्चन आपने ऐसा क्वेश्चन अभी तक नहीं किया है, है ना, ऐसा क्वेश्चन आपने अभी तक नहीं किया है, एकदम नए टाइप का क्वेश्चन है। एक बार मैं फिर से इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ, इस क्वेश्चन को देखिए कैसे होगा, एक बार, एक बार मैं फिर से इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको इसको एक पिक्चरोरियल डायग्राम बना देता हूँ। देखें, an object is 30 centimetre tall, मतलब एच इक्वल टू कितने सेंटीमीटर है, 30 सेंटीमीटर है, 30 सेंटीमीटर टॉल है, है ना। Placed on the principal axis, यहाँ पे प्रिंसिपल एक्सिस बना लीजिए और यहाँ पे प्रिंसिपल एक्सिस पे कोई डिस्टेंस you है, आपको पता नहीं है वो डिस्टेंस कितनी है, और यहाँ पे ये 30 सेंटीमीटर का ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ओके। और कहीं पर इसका कॉन्वेक्स लेंस है, है ना, हाँ, फोकल लेंथ तो दी नहीं है, और sixty, it's 60 centimetre tall image और 30 का जस्ट डबल, 30 का जस्ट डबल, ओके, तो 30 का जस्ट डबल इसकी इमेज बन रही है भाई साहब, है ना। Image is formed on the screen. देखो भाई साहब, पहली चीज यहाँ से पकड़ो, स्क्रीन मतलब कौन सी इमेज, रियल इमेज, और रियल इमेज हमेशा कहाँ तक बनती है, इस तरफ बनती है, है ना, स्क्रीन पे। अगर वर्चुअल इमेज होती तो स्क्रीन नहीं होती, है ना। वर्चुअल इमेज कहाँ बिना स्क्रीन के बन जाती है, मगर रियल इमेज हमेशा किस पे बनती है, स्क्रीन पे। तो भाई साहब मतलब पक्का जो डायग्राम है इस तरीके से आएगा, है ना। Yes, place at a distance, placed at a distance 40 centimetre from the object, screen place at a distance 40 centimetre from the object. देखिए ऑब्जेक्ट जो है 30 पे है, ऑब्जेक्ट कहाँ पे है?
तीस।
30 पे है, और 30 से जो स्क्रीन रखी हुई वो कहाँ पे रखी हुई? 40 पे। मतलब भाई साहब ये देखिए यहाँ से यहाँ तक ये 30 पे है, बोलिए हाँ, और 30 से ये 40 है, मतलब ये डिस्टेंस कितनी होगी? 10। कितनी होगी? 10। मतलब इमेज की जो डिस्टेंस है वो कितनी है भाई साहब? 10, और ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कितनी है? 30। और सॉरी वो, वो, वो एक एक मिनट गलती हो गई यहाँ से, वो तो हाइट दी गई है ना, तो यहाँ पर थोड़ा सा मेरे को लिखना पड़ेगा, यहाँ से लेकर के यहाँ तक की डिस्टेंस केवल कितनी दी गई?
वो तो हाइट है ना।
40, बस बस, इसके अलावा मुझे कुछ नहीं दिया। मतलब बच्चों अगर ये u है, अगर ये कितना है?
वो you minus चालीस।
u है, तो ये वाला कितना होगा? 40 माइनस you, बोलो होगा कि नहीं होगा? अगर ये u है तो ये कितना होगा? 40 माइनस you. हाँ देखिए हमारे सोल्यूशन में हमने इसको x मान लिया है, क्या मान लिया इसको? X, तो ये बन जाएगा बोलिए 40 माइनस एक्स, ठीक है ना। अब देखिए अगर हम, हम यहाँ पे लॉ लगाते हैं, so one upon F equal to one upon V minus one upon U. One upon V की जगह पे कौन लगेगा बोलो? 40 माइनस एक्स, और यू की जगह पर कौन लगेगा? एक्स। तो one upon forty minus x और माइनस वन अपॉन कितना? एक्स। चलिए अब इसको देखते हैं सिस्टमेटिक इसका सोल्यूशन किस तरीके से किया गया है। ये देखिए सब कुछ दिया गया, हाइट ऑफ द इमेज 60 है, हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट कितना है? 30 है। अगर मैंने मान लिया कि ऑब्जेक्ट x पे है तो इमेज कितनी बनेगी? 40 माइनस एक्स पे। सो m इक्वल टू कितना होता है? V अपॉन you, और v अपॉन you, v की वैल्यू कितनी दी गई यहाँ पे देखिए, v है आपके पास में 60, और वो देखिए क्योंकि रियल इमेज बन रही तो कैसा बनेगा? माइनस सिक्सटी, और ये कितना बनेगा बोलो? प्लस का 30। मतलब बच्चों यहाँ पर कितना आ गया? माइनस का 2। बोलो आया कि नहीं आया? यस, ये आ चुका है। अब देखिए m का मतलब क्या होता है? V अपॉन you. तो आपके पास v की वैल्यू कितनी है? अभी देखिए आपने v निकाला है 40 माइनस एक्स निकाला ना, और u की वैल्यू कितनी आएगी? माइनस एक्स आएगी कि नहीं आएगी? क्योंकि u जो है इस तरफ है ना, लेंस से भाई साहब u इस तरफ है, तो डिस्टेंस आपके लिए x तो होगी, मगर साइन साथ में लेंगे, लेफ्ट के बजाय माइनस एक्स लेंगे, इक्वल टू बोलो कितना है? माइनस का 2, माइनस से माइनस क्या हो गया? कैंसिल हो गया। तो 40 minus x equal to cross multiply कर दोगे, बोलो कितना हो गया? टू एक्स, टू एक्स हो गया कि नहीं हुआ? तो 40 equal to two x plus x बोले तो कितना? थ्री एक्स, तो x इक्वल टू बोलो कितना हो गया? 40 बाई थ्री। ये देखिए आपके पास में x आ चुका है 40 बाई थ्री। अब अगर आपके पास में x 40 बाई थ्री है तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितनी है? माइनस एक्स है कि नहीं है? तो अब माइनस एक्स की वजह से ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितनी हो जाएगी? माइनस के 40 बाई थ्री सेंटीमीटर। तो ये आ गया आपके पास u, आ गया कि नहीं आया? चलिए अब आपको v निकालना है, तो v इक्वल टू कितना आया है? 40 माइनस एक्स है कि नहीं है बोलिए? तो 40 और माइनस और x की वैल्यू कितनी आई है? 40 बाई थ्री आई है कि नहीं आई है? थ्री इंटू फोर्टी कितना हो गया? 120 माइनस फोर्टी, बोलो आंसर कितना आया? 80 बाई थ्री। क्लियर है कि नहीं सब कुछ?
हो गया ना एलसीएम
एलसीएम लेकर के three four forty into three one twenty और one twenty minus forty equal to कितना हो गया, एट्टी हो गया। बोलो कोई प्रॉब्लम इसमें?
No sir.
Done, एकदम समझ में आ गया ना?
Yes sir.
चलो बहुत शानदार अच्छा क्वेश्चन है बेटा ये, है ना। ऐसा क्वेश्चन आएगा मतलब ये टॉपर डिसाइड करने वाला क्वेश्चन है बच्चों। ऐसे क्वेश्चन अगर आते हैं तो मतलब मान लो ये क्वेश्चन टॉपर डिसाइड करेगा कि टॉपर कौन बनेगा। ओके, ऐसे क्वेश्चन नॉर्मली आते कम है क्योंकि ये बिल्कुल out of the track, out of the box question है, एकदम नए टाइप के। चलिए अब ये क्वेश्चन हो चुका है, इसके बाद चलते हैं अगला क्वेश्चन 32। 32 क्वेश्चन देखिए बच्चों, आई स्टूडेंट फिक्स है straight thick copper wire between the two terminal of the battery. He place a magnetic compass near the wire carrying copper, copper, uh, carrying, carrying copper wire, uh, near the current carrying copper wire. He then he observed what in, uh, then he observed that in the position of, position of compass needle change slightly. हाँ देखो बेटा ये एक्सपेरिमेंटल क्वेश्चन है, थोड़ा सा आपको इसमें ध्यान रखना पड़ेगा, एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है। Student fix a straight thick copper wire between two terminals of the battery. ये देखिए बैटरी के दो टर्मिनल है, ये प्लस है और ये क्या है, माइनस है। यहां से लेकर के प्लस और माइनस के बीच में बच्चे ने एक कॉपर का वायर लगा दिया, ये प्लस है ये माइनस है। He placed a magnetic compass near the current carrying copper wire. इस कॉपर वायर के सामने इसने एक मैग्नेटिक कंपास रख दिया। आपको पता है कि जब भी आप मैग्नेटिक कंपास को कॉपर वायर के सामने लाते हो तो मैग्नेटिक निडल हिलने लगती है।
निडल हिलेगी।
बोलिए यस और नो?
Yes sir.
हाँ ठीक ना। Then he observed that the position of the compass needle change slightly. उसने पाया कि मैग्नेटिक निडल की पोजीशन थोड़ी सी अदला बदली हो गई है। दे बिल्कुल होगी भाई। What is the phenomenon by which the compass needle get deflected? बताइए कौन सी फिनोमिनन हुई है। तो क्या फिनोमिनन हुई है? देखिए करंट कैरिंग कंडक्टर का बनेगा मैग्नेटिक फील्ड। क्या बनेगा? और उस मैग्नेटिक फील्ड में इस मैग्नेट पर लगा हुआ है मैग्नेटिक फोर्स।
Magnetic field.
क्या लगा हुआ है? तो
Magnetic
Magnetic force.
बस इसी चीज को आपको लिखना है कि the current carrying conductor, the current carrying conductor produces the magnetic field and in the presence of that magnetic field the magnetic needle is a north south magnet that exert some force on it, जो कि कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस फोर्स करेगी। चलिए पहला पार्ट हो गया। What does the change in the position of the compass needle indicate? हाँ, कंपास निडल की पोजीशन में चेंज क्या बताता है? अरे भाई साहब मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस बताता है। क्या बताता है?
Magnetic field.
हाँ, वो if we change the direction of the current through the wire then what is the position of the कम। अरे भैया अगर आप वायर की, वायर की अगर आप करंट की डायरेक्शन बदल दोगे तो डिफ्लेक्शन का पैटर्न भी बदल जाएगा। मतलब डिफ्लेक्शन अगर राइट साइड हो रहा था तो अब कहाँ होगा? लेफ्ट साइड, ठीक है ना। चलिए आइए इन सारी बातों का सोल्यूशन देख लेता हूँ। यस, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए thirty, thirty two.
north ही साउथ होता है।
When a magnetic compass needle ne-, placed near a current carrying conductor, then position of the compass needle changes. Important line बच्चों मार्क कर लो। The phenomenon is known as magnetic effect of current. इस phenomenon को magnetic effect of current बोलते हैं।
हाँ, the change in the position of compass needle near current carrying conductor indicates that magnetic needle produced, magnetic field is produced around a conductor. If we reverse the direction of the current through the wire, then the change observe the position of compass needle is also in opposite direction. अगर आप डायरेक्शन ऑफ करंट बदल दोगे तो डिफ्लेक्शन की भी डायरेक्शन क्या हो जाएगी, पलट जाएगी। बहुत बढ़िया, समझ में आ गया ना। चलिए, तो ऐसे क्वेश्चन को लिख लिख करके थोड़ा सा प्रैक्टिस करके जाइएगा, एकदम डिसेंट लैंग्वेज में लिखना है, एकदम घर की लैंग्वेज में मत लिख देना कि उसको समझ में ना आए, मजा ना आए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, अगला क्वेश्चन देखिए, एक current is pass through a circular wire, state the reason for each case. देखो भाई, एक सर्कुलर वायर बना लिया सबसे पहले अपन ने, ये बना लिया हमने सर्कुलर वायर, और इस सर्कुलर वायर में से अपन ने क्या भेज दिया, करंट भेज दिया। क्या भेज दिए, करंट भेज दिए, ठीक है ना। सर्कुलर वायर से अपन ने करंट भेज दिए। How does, how does magnetic field produced by the current carrying circular wire, है ना, <clears throat> at a given point with a current and number of turns of wire. How does the magnetic field produced by the current carrying circular wire at a given point vary with the current and number of turns? कह रहा कि किसी पॉइंट पर अगर मैग्नेटिक फील्ड है तो वो करंट के साथ और नंबर ऑफ टर्न्स के साथ कैसे बदलेगा। भाई बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अगर आप करंट की वैल्यू बढ़ाओगे तो मैग्नेटिक फील्ड भी बढ़ता जाएगा, और अगर आप नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाओगे तो भी मैग्नेटिक फील्ड बढ़ता जाएगा। तो दोनों बातों में आपको लिखना है इंक्रीजेस इंक्रीजेस। क्या लिखना है, इंक्रीजेस इंक्रीज। देखिए आंसर लिखते हैं, the magnetic field produced by the current carrying circular wire is given at a point is directly proportional to the amount of the current and the number of turns of the wire. दोनों भाई, दोनों बढ़ाओगे तो आंसर बढ़ेगा। चलो सेकंड पार्ट क्वेश्चन का पढ़ते हैं। Second part, what when a proton is pass near the current carrying circular wire then which physical quantity of proton is change. कह रहा है कि अगर आप किसी प्रोटॉन को करंट कैरिंग कंडक्टर के सामने से पास कर दो तो बताइए प्रोटॉन की कौन सी क्वांटिटी चेंज हो जाएगी। भाई साहब प्रोटॉन कैसा चार्ज पार्टिकल है कि नहीं है बताइए, और चार्ज पार्टिकल आप पास करोगे तो क्या लगेगा, मैग्नेटिक फील्ड में आते ही उस पर फोर्स लगेगा।
है।
क्या लगेगा, फोर्स लगेगा।
फोर।
और अगर आप उसको फोर्स लगेगा तो सबसे पहले क्या चेंज होगी, उसकी वेलोसिटी। क्या चेंज होगी, और वेलोसिटी का सीधा संबंध किससे होता है बच्चों, मोमेंटम से, क्योंकि momentum equal to mass into velocity, mass into velocity. तो इसका क्या बदलेगा साथ ही साथ मोमेंटम। तो दो चीजें बदलेंगी, एक वेलोसिटी बदलेगी और एक क्या बदलेगा, मोमेंटम बदलेगा। बोलो क्लियर है कि नहीं है? यस, अच्छा क्वेश्चन, गुड क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 33। Question number 33, what is ozone and how it does affect the ecosystem. भाई साहब बच्चों वाला क्वेश्चन, ओजोन क्या है? 22 से लेके 50 किलोमीटर के बीच में एटमॉस्फेयर में एक लेयर पाई जाती है, है ना, जो किससे बनती है, ऑक्सीजन के ऊपर कॉस्मिक रेस के इफेक्ट से बन जाती है, जिसको बोलते हैं हम ओ थ्री। क्या बोलते हैं, ओ थ्री। और ये क्या करती है, ये हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से हमारी क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है। ये देख लेते हैं। यस, ये देखो, ये बेहतरीन प्यारा सा आंसर देखिए।
Ozone is the triatomic molecule made up of the three atom of the oxygen joined together. It is uh, its molecular formula is O3. It can affect ecosystem in the following ways. First, it protect the against ultraviolet rays if present in the atmosphere stratosphere. बिल्कुल सही बात है कि it protect uh, against ultraviolet rays if present in the stratosphere. Second point है ozone dissipates the energy of the UV rays by undergoing dissociation followed by the re re association.
associate
बिल्कुल सही बात है, ये जो होती है री एसोसिएशन कर लेती है। देखिए कैसे यहाँ पर री एसोसिएशन हो रहा है।
ये बिगाड़ने वाला भी है समझ
हाँ, O2 में, O2 में अगर यूवी का अटैक होता है तो O2 में यूवी का अटैक होता है तो क्या बन जाता है, O plus O। क्या बन जाता है, O plus O, ठीक है ना।
ओ प्लस ओ हाँ। बनाने वाला भी बनाने वाला।
और ये O जो होता है ये O2 से मिलकर के क्या बना लेता है, O3। क्या बना लेता है, O3। मतलब देखो दोनों काम हो रहे हैं यहाँ पे, जुड़ती भी है और तोड़ती भी है, जुड़ती भी है और तोड़ती भी है। तो बहुत शानदार प्रोसेस यहाँ पे।
बनाने वाला भी है बिगाड़ने
हाँ बिल्कुल सही बात है, बनाने वाला भी यही है और बिगाड़ने वाला भी यही है। चलिए बहुत शानदार। देखिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या कहा गया है, हाँ अगला क्वेश्चन तो कुछ है ही नहीं है, इफेक्ट द इकोसिस्टम के बारे में कहा गया है। चलिए तो इफेक्ट द इकोसिस्टम में क्या क्या कहा, देखिए क्या हो जाएगा। Because of its dissipation UV rays enters in the atmosphere, it is highly toxic and the causes injury to the mucous membrane, eye irritation and internal hem hem क्या है भाई साहब ये कठिन सा वर्ड
कहाँ सर?
हाई मोरगस
नमन इसलिए भाग गया।
हाई मोर एग्रेस वहाँ दिख रहा है तुम लोग का मैं
है ना। चलो देख लेना भाई, मेरे से तो बोला नहीं जा रहा इतना टफ लेटर का क्या है ये, है ना। In animals and human, in animals and human, done हो गया ये क्वेश्चन।
और भाग
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सेक्शन डी आ चुका है भाई साहब। सेक्शन डी आप जानते हैं बहुत काम का है क्योंकि इसमें आपको कितने मार्क्स मिलते हैं, 5 मार्क्स, है ना। सेक्शन डी है, है ना। देखिए Visha took some amount of the caustic soda, भाई साहब बहुत बढ़िया, कास्टिक सोडा का फॉर्मूला लिख लो इसी बात पे, NaOH, क्या होता है NaOH, and she mixed it with the zinc oxide, बहुत शानदार, जिंक ऑक्साइड के साथ आपने इसको मिला दिया है, zinc oxide, carbon dioxide and hydrochloric acid, है ना, वन बाई वन सेपरेटली। इसने एक एक करके देखो, सबसे पहले किसके साथ मिलाया है, जिंक ऑक्साइड के साथ, यानी जिंक ZnO, दूसरा किसके साथ मिलाया है, CO2, CO2, और तीसरा क्या है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी कि HCl।
C O two
Okay, अब आपको बताना है write the equation of reaction involve in each case, आपको एक एक मार्क्स मिलेंगे। और give two industrial uses of the caustic soda, ये तो भाई रटने वाला क्वेश्चन है। कास्टिक सोडा का किस इंडस्ट्री में इस्तेमाल होता है भाई साहब, पेपर इंडस्ट्री में और साबुन सोप industry में, तो दो, दो जगह तो ये लिख देना।
paper industry soap industry soap
अब चलिए देखते हैं, सबसे पहले इसका सोल्यूशन देखते हैं फर्स्ट पार्ट का क्या है। तो पहले पार्ट में देखिए क्या रिएक्शन होगी, देखिए पहले पार्ट में क्या रिएक्शन होगी बच्चों, reaction of the caustic soda NaOH with ZnO। Okay, ये देखिए ZnO है जिंक ऑक्साइड, क्या है, जिंक ऑक्साइड। तो आपको पता है बच्चों, आपको पता है ये जिंक ऑक्साइड है और NaOH, NaOH, तो आपको पता है कि जब भी सोडियम जो होता है जिंक ऑक्साइड और जिंक अकेले हो या जिंक ऑक्साइड हो, इसके साथ रिएक्शन करके बनाता है सोडियम जिंकेट।
N A
क्या बनाता है, सोडियम जिंकेट।
हाँ।
बोलो क्लियर है? तो ये बन जाएगा सोडियम जिंकेट बन जाएगा Na2ZnO2, Na2ZnO2, और क्या बन गया? H2O। क्या बन गया? H2। यहाँ पे बीच में बेटा प्लस लगा हुआ है और यहाँ पर बन जाएगा H2O। बोलो क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, reaction with CO2। Reaction with क्या कराना है हम लोग को? CO2। तो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्शन कराएँगे हम यहाँ पे, तो क्या होगा देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्शन कराने पर two N A O H plus C O two, सबको ये रिएक्शन याद होगी, N A two C O three बनता है और एच टू अलग हो जाता है। बोलो यस और नो, क्लियर हो गया है ना? N A O H plus C O two equal to N A two C O three. जब भी आप कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्शन कराएँगे, आपके पास क्या है? एसिड है, सॉरी बेस है, तो N A two C O three plus क्या बन जाएगा? एच टू ओ बन जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, रिएक्शन ऑफ एच सी एल। ये रिएक्शन तो मेरे ख्याल से जिसको ना बनती हो उसे टेंथ क्लास का पेपर नहीं देना चाहिए, क्योंकि acid plus base equal to salt and water. तो ये बहुत ही ईजी घटिया रिएक्शन कह लो इसको, बहुत ही आराम से बनने वाली। चलिए डन हो गया। ये देखिए अगले बात है, अगला है कि इसका एंड क्या यूज होता है कास्टिक सोडा का। तो कास्टिक सोडा का for mercerising cotton fabrics in textile industry, okay. तो यहाँ पर कॉटन, कॉटन इंडस्ट्री में इसका यूज होता है। बस आप ये ना लिखिए मर्सराइजिंग, आप सीधे कॉटन इंडस्ट्री लिख दीजिए। कॉटन इंडस्ट्री में, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में इसका यूज हुआ करता है। टू मैन्युफैक्चर द सोप, साबुन बनाने में, पेपर बनाने में, डाइज यानी नील बनाने में, आया ना उजाला, चार बूंदों वाला, ओके। और petroleum, petroleum refining, petroleum refining, तो रिफाइनिंग इंडस्ट्री में इसका यूज हुआ करता है। चलिए तो ये क्वेश्चन हो गया बहुत शानदार तरीके से। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये है कल का क्वेश्चन, देखिए state reason for the following statement. भाई साहब केमिस्ट्री की एप्लीकेशन होने वाली मस्त तरीके से यहाँ पे। पहला, tap water conduct electricity where distilled water does not. अरे भाई साहब बहुत ही सिंपल आंसर है, क्योंकि टैप वाटर में H प्लस आयन प्रेजेंट होते हैं और मगर डिस्टिल्ड वाटर में किसी भी प्रकार के आयन प्रेजेंट नहीं होते हैं, ठीक है।
Because not having H plus ion. अरे
तो पहला वाला आपने आंसर देख लिया है। दूसरा वाला क्वेश्चन देखते हैं, dry hydrogen chloride gas not turn, not able to turn the blue litmus red, blue litmus paper red whereas the dilute hydrochloric acid does. तो बहुत ही सरल जवाब है इसका, लगभग सभी बच्चे लोग जानते होंगे, तो बच्चे लोग बताएँगे इसका रीजन क्या है। चलिए तो दूसरा क्वेश्चन एक बार पढ़ लेते हैं। देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है। दूसरा क्वेश्चन ये कह रहा है कि अगर आप ड्राई हाइड्रो-, हाइड्रोक्लोरिक गैस को मिलाते हैं ब्लू लिटमस पेपर में तो ये रेड क्यों नहीं करती है, जबकि जो डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक गैस होती है, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है लिक्विड फॉर्म में, वो इसको इस, वो इसको टर्न कर देता है किसमें, ब्लू टू रेड में। तो ये आपको बताना है। देखिए इसका आंसर क्या है। तो पहला वाला तो आंसर आपने देख लिया है कि tap water contains ions which are responsible for the conduction of the electricity whereas distilled water does not contain any ion. ये पहला वाला आंसर था, ठीक है ना, कि टैप वाटर में जो आयंस होते हैं मगर डिस्टिल्ड वाटर में किसी प्रकार के आयन नहीं होते। अब सेकंड वाला देख लीजिए, dry HCl gas do not produce ion. जो ड्राई एचसीएल गैस होती है भाई साहब वो कोवेलेंट बॉन्ड होता है और उसमें एच प्लस और Cl minus ion movable ion बनते नहीं है, बट जैसे ही आप पानी मिला, सीएल माइनस सीएल है भाई, और जैसे ही आप इसको पानी मिलाते हैं तो इसके अंदर मूवेबल आयन बन जाते हैं H plus and C L, बेटा इसको सही कर लो सी एल माइनस, और इसके कारण ये ब्लू लिटमस पेपर को किसमें बदल देगा, रेड में कर देगा। अगला क्वेश्चन है भाई साहब कि दूध वाले थोड़ा सा बेसिक सोडा क्यों मिलाते हैं, है ना, एन ए ओ एच क्यों मिलाते हैं। देखिए यहाँ पे एन ए ओ एच बेकिंग सोडा, सॉरी बेटा एनओएच मिला दोगे तो, तो भाई साहब दूध पीने लायक नहीं बचेगा। Okay, during summer season a milk man usually adds a small amount of the baking soda. Baking soda का फार्मूला क्या होता है बेटा? N A H C O three, N A H C O three. ये क्यों मिलाते हैं फ्रेश मिल्क में? तो भाई साहब इससे करने से इसका जो पीएच होता है, पीएच क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। क्या हो जाता है? पीएच बढ़ जाता है, और जिसकी वजह से ये दूध जो होता है एसिडिक ना होकर खट्टा नहीं बन पाता है। Baking soda does not allow milk to change into the lactic acid which make a milk sour, जो कि मिल्क को क्या कर देता है? खट्टा कर देता है, अगर बेकिंग सोडा ना मिलाया जाए तो। और बेकिंग सोडा मिला देने से पीएच क्या हो जाता है? इंक्रीज हो जाता है। पीएच क्या हो जाता है? इंक्रीज हो जाता है, जिस जो इसको दही में बदलने नहीं देता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? हम्म, the concentration of the H three O plus ions decrease on diluting the acid. Acid को डाइल्यूट करने पर H three O plus ion यानी कि हाइड्रोनियम आयन की कंसंट्रेशन डिक्रीज होने लगती है, समझाओ। देखो भाई, acid dissociates, an acid dissociates into hydronium ion and corresponding anion when dissolved in water. On diluting the acidic solution, the volume of the solution increases, but the number of the ions remains the same. Thus, the concentration of the H3O ions, H3O ions per unit volume decreases. भाई बिल्कुल सही बात है। ये देख लीजिए, मान लीजिए आपके पास 10 लीटर की टंकी है, 100 लीटर की टंकी है, कितने लीटर की? 100 लीटर की। और 100 लीटर की टंकी में आपने 10 लीटर पानी भर रखा है और एक नींबू निचोड़ रखा है, एक लेमन आपने निचोड़ रखा है, तो लेमन के जितने भी आयंस हैं वो 10 लीटर पानी में होंगे। बोलो यस और नो।
Yes sir.
अब आपने इसमें 100 लीटर पानी भर दिया तो पानी पूरा ऊपर तक भर दिया, तो अब आयंस तो उतने ही हैं मगर पानी की मात्रा ज़्यादा हो गई। बोलो यस और नो।
Yes sir.
तो पर यूनिट वॉल्यूम में आयंस कम हो गए कि बढ़ गए? पर यूनिट वॉल्यूम में आयंस बढ़ गए कि कम हो गए?
हो गया ना सर
बिल्कुल कम हो गए हैं, इसलिए कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी। क्या हो जाएगी? कंसंट्रेशन डिक्रीज हो जाएगी। देखिए अगला question, curd and sour substances should not be kept in the brass and copper vessels. क्यों भाई? जो कर्ड होते हैं और सोर सबस्टांसेस होते हैं उनको ब्रास और कॉपर वेसल में क्यों नहीं रखा जाता है?
वो रिएक्ट
Curd and sour substances contain acid, और वो क्या करते हैं?
ऐसे
कॉपर और वेसल के साथ, ब्रास के साथ रिएक्ट कर जाते हैं और क्या बनाते हैं?
बनाने को कैसे
पॉइजनस सॉल्ट बनाते हैं। पॉइजनस सॉल्ट बनाने के कारण वो फूड को क्या कर देते हैं? पॉइजनस कर देते हैं। इसके कारण उन्हें हम लोग कर्ड को, कर्ड सबस्टांसेस को, श्योर सबस्टांसेस को हम कॉपर वेसल में और ब्रास वेसल में नहीं रखते हैं।
नहीं करेंगे।
बोलिए आगे समझ में? बहुत शानदार। देखिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन बायोलॉजी से है। Explain the barrier and chemical method of the contraception by giving example of the each. आपको दो मेथड बतानी है, एक बैरियर, बैरियर मेथड और दूसरा contraception method. Explain the structure of the carpel with the help of the label diagram. दूसरे पार्ट में आपको कार्पेल का स्ट्रक्चर बनाना है। आइए देखते हैं तो बैरियर मेथड क्या होती है। Barrier method, barrier method involves the uses of the certain product devices that prevent the meeting of the gametes and help them birth control. Example condom and diaphragm. Yes, second example, chemical method involve the uses of the chemical called spermicides which are applied in the vagina or order to kill the sperms. It can only be used with the condoms or diaphragms. तो ये आपके दो मेथड आपको याद रखने हैं, एक आपको बैरियर मेथड और दूसरा केमिकल मेथड। अब इसके बाद देखिए कार्पेल के बारे में बताया गया है, कार्पेल का डायग्राम बोला है। हाँ ये देखिए कार्पेल का डायग्राम आपको बताया गया है, ये देखिए है ना, carpel of the pistil, pistil है ना भाई साहब, हाँ
ये कहाँ है? तो आगे
ये देखिए ना कार्पेल के बारे में बोला गया है ना, ये देखिए क्वेश्चन का, ये देखिए कार्पेल के, explain structure of the carpel with the label diagram, ठीक है ना, एक्सप्लेन the, हाँ फ्लावर में बिल्कुल
ऐसे ही उसमें फ्लावर में।
हाँ हाँ।
ठीक है। तो आप इसका स्ट्रक्चर बना दीजिए और इसके सारे के सारे पार्ट देखिए, इसके तीन पार्ट होते हैं, पहला पार्ट स्टिग्मा है, दूसरा स्टाइल है और फिर क्या है ओवरी है, ठीक है ना। तो इसके सारे पार्ट बना करके आप इसको डिक्टेट कर दीजिए। चलिए अब इसके बाद बनाते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए अगला question, in a certain species of the animal black fur B is dominant over the brown fur, मतलब कि जो ब्लैक फर है वो डोमिनेंट है किसके ऊपर, ब्राउन फर के ऊपर। Predict a genotype and phenotype, predict a genotype and phenotype of the offspring when both the parent are BB to have a heterogeneous black fur. Question 3 marks का है। दूसरा पार्ट है what change is observed in the uterus if fertilization does not occur. Uterus में क्या परिवर्तन आता है अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ करता है तो। चलिए तो ये देखिए सबसे पहले आपको ये स्ट्रक्चर बनाना है, ये बनाना सीख लीजिए, इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है स्ट्रक्चर। ओके, ब्लैक फर में बीबी है और इस, इसमें दूसरा ब्लैक फर है, ये भी बीबी बना है, तो सारे पॉसिबल कॉम्बिनेशन क्या हो जाएंगे, capital B capital B capital B small B capital B small B और स्मॉल बी स्मॉल बी। जो स्मॉल बी स्मॉल बी होगा वो रेसिडेंट, रेसिडुअल क्या बोलते हैं यार उसको, एक होता है डोमिनेंट, एक होता है रेसेसिव। तो रेसेसिव ट्रेट में क्या बनेगा, ब्राउन बनेगा, क्या बनेगा, ब्राउन बनेगा। तो बस हो गया इस तरीके से। और इसके बाद ये फोनोटाइप और इसके जेनोटाइप इसको लिख डालो इस तरीके से और इसमें रेशियो निकाल दो, है ना। क्या है रेशियो बन रहा है, एक का बन रहा है थ्री रेशियो वन और एक का बन रहा है one ratio two ratio one. अब चलिए अगले में देखिए, अगर एग जो फर्टाइल नहीं होता है तो यूट्रस में क्या चेंज होता है, तो यूट्रस में ये चेंज हुआ करता है, देख लीजिए। अगर एग फर्टाइल नहीं होता है तो यूट्रस में ये चेंज हुआ करता है जो लिखा हुआ है, if egg is not fertile it lives about one day, तो ये एक दिन तक जिंदा रहता है, एक दिन तक जिंदा रहता है। Since the ovary releases one egg every month, क्योंकि ओवरी जो होती है एक एग एवरी मंथ रिलीज करती है। The uterus also prepares itself every month to receive fertilize egg, है ना। Its lining becomes thick and spongy which is required for the nourishing of the embryo, है ना। If fertilization does not take place, this lining is not needed and it slowly breaks and comes out through the vagina as blood and mucus. This cycle takes place roughly every month, is known as menstruation cycle and usually lasts about 2 to 8 days. तो ये इसका आंसर हो गया है कि अगर एग फर्टाइल नहीं होता है तो क्या होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 36 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 ये दिया गया है, देखिए रेजिस्टेंस का।
हाँ ये तो अच्छा है।
ओके, ये देखिए आपके पास में देखिए कह रहा 2 ओम है, 5 ओम है, 3 ओम है। If an electrical circuit shown below, uh, shown above, find the potential difference across the resistance R1, R2, R3। तो आपको दोनों तीनों में पोटेंशियल निकालना है कि तीनों में वोल्टेज कितना आएगा। भाई साहब देखिए, ये आपको इसके ऊपर का वोल्टेज निकालना है, आपको इसके ऊपर का वोल्टेज निकालना है और आपको इसके ऊपर का वोल्टेज निकालना है। देखिए सबसे पहले मेरे पास क्या है, टोटल रेजिस्टेंस, टोटल सीरीज में है तो कितना हो जाएगा, दो प्लस पाँच प्लस तीन, बोलो होगा कि नहीं होगा, पाँच तीन आठ और दो कितना हो गया, दस हो गया। अब करंट निकाल लीजिए, I equal to कितना होता है, वी अपॉन are. We आपने कितना, आई कितना, वी लगाया सोलह, वी कितना लगाया है सोलह, और टोटल रेजिस्टेंस कितना है दस, तो कितना हो गया, कितना वन पॉइंट सिक्स। चलिए वन पॉइंट सिक्स आ चुका है। अब वोल्टेज निकालते हैं। सबसे पहला वी वन इक्वल टू होगा आई इंटू कितना, R one I into R one तो करंट है 1.6 और अपने पास रेजिस्टेंस कितना है 2 बोलो पहला आंसर कितना आ गया? 3.2 3.2 अगला देखिए 1.6 point सिक्स इंटू फाइव करेंगे तो कितना आ जाएगा? 8.0 कितना आ जाएगा? 8.0 अगले वाले में I into are to करेंगे तो 1.6 point six into two one point six into five है तो कितना आ जाएगा? सोलह पंचासी मतलब 8.0 8.0 अब देखिए लास्ट वाले में कितना आएगा अपने पास में?
अस्सी एट आएगा
V three equal to I वही है 1.6 और करंट की रेजिस्टेंस कितना है? थ्री तो 1.6 point six into three सोलह तीन अड़तालीस मतलब 4.8 तो ये तीनों वोल्टेज आ चुके हैं answer 3.2, 8, 8.0 and 4.8 चलिए चेक करते हैं।
अड़तालीस अड़तालीस।
3.2 बिल्कुल सही है। यहाँ पर इसको सही कर लीजिए बेटा 32 नहीं है ये है 3.2 ओके दूसरा कितना अपने पास 8.0 और तीसरा कितना 4.8 बोलिए क्लियर है कि नहीं क्लियर है? तो इस तरीके से तीनों का हमने वोल्टेज निकाल लिया है। यस <clears throat> ठीक है ना? अब ये दूसरा रूल मत लगाइए, ये किसी काम का नहीं है आप लोगों के, ये पहला वाला ही रूल लगाइएगा, इससे कोई मतलब नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या कह रहा है वो देखते हैं।
तो ये भी करना
हाँ दूसरा क्वेश्चन देखिए, नहीं उसका सेकंड पार्ट नहीं, ये वाला बस करना है, बी वाला पार्ट। ओके देखिए, if the current I through the resistor is increase by 100% remains voltage remains, assume the temperature remain unchange, what is the increase in the power dissipated. तो आपको बताना है कि पावर में कितना फर्क आएगा। देखिए मैं इसको करके बताता हूं, आप मेरे तरीके से करिए इसको, है ना। आपसे क्या कहा जा रहा है कि करंट जो है बढ़ा दी गई है कितने से, करंट आपको बढ़ा दी गई है 100% से। कितने से बढ़ा दी गई? 100% से। देखिए पहली पावर थी P equal to I square R, बोलिए यस और no, P equal to I square R. अब नई पावर है, ये मान लीजिए P1 थी और ये P2 है। अब नई पावर में करंट 100% बढ़ा दी गई। भाई आपके जेब में 100 रुपए हैं, आपके जेब में कितने हैं? 100 रुपए, और 100 रुपए में 100% बढ़ा दिया जाए तो 100 रुपए में 100% बढ़ा देंगे तो आपके जेब में नए पैसे कितने हो जाएंगे? 200। तो इस तरीके से पुरानी करंट अगर आई थी तो आई का 100% कितना होगा? आई। तो आई में आई जुड़ गया तो नई करंट कितनी हो गई? टू आई। कितनी हो गई?
टू आई
तो अब नई करंट का स्क्वायर टू आई का स्क्वायर इंटू रेजिस्टेंस कितना? आर। तो इसको हल कर दीजिए तो P कितना आ गया? फोर आई स्क्वायर इंटू कितना? R, four I square into R. अब कहता कितने परसेंट पावर बढ़ गई है, तो मैंने आपको बताया था परसेंटेज चेंज, एक बार मैंने बताया था परसेंटेज चेंज मतलब कितना हो गया, नया P2 minus पुराना, नया माइनस पुराना, अपॉन में कितना पुराना, मल्टीप्लाई बाई कितना हंड्रेड, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, ये होता है परसेंटेज चेंज।
नया अपॉन पुराना इंटू सौ। पुराना।
तो भाई साहब नई पावर कितनी है? फोर आई स्क्वायर आर, बोलो यस। पुरानी पावर कितनी थी? आई स्क्वायर आर, और पुरानी पावर कितनी थी? आई स्क्वायर आर, और मल्टीप्लाई में कितना बोलो? 100। तो आई स्क्वायर आर ऊपर से और नीचे से कॉमन लाके कैंसिल हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? और ऊपर बन गया फोर माइनस थ्री, बोलो कितना हो गया? तीन गुणे सौ, आंसर हुआ तीन सौ परसेंट। कितने हो गया? थ्री हंड्रेड परसेंट। तो बोलो करेक्ट आंसर कितना आएगा? थ्री हंड्रेड परसेंट। बोलिए क्लियर है कि नहीं है क्लियर?
हाँ यस सर।
बन जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन बढ़ाने के पहले मैं आपको बता देता हूं फॉर्मूला पोटेंशियल का, V equal to W upon Q, V equal to W upon Q. Potential का फॉर्मूला, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का फॉर्मूला होता है V equal to W upon Q. तो W equal to work done equal to potential into charge, potential into charge.
चार।
एक न्यूमेरिकल इलेक्ट्रिसिटी से आता है बच्चों, इसलिए इसके फॉर्मूले ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, देखिए हाँ भाई साहब देखिए अगला क्वेश्चन सी पार्ट है। How much work, how much work is done to moving a charge of 3 coulomb from a point of 128 volt to 138 volt. बहुत शानदार भाई साहब, देखिए कैसा क्वेश्चन करेंगे। आपके पास एक पॉइंट चार्ज है 3 कूलम का और आप इसको 128 से लेके 138 पर ले जा रहे हैं, तो आपके पास क्या फॉर्मूला लगेगा? देखिए W equal to W equal to V into Q.
V upon
V मतलब यहाँ पे चेंज हो रहा तो डेल्टा वी कर दीजिए, चेंज इन पोटेंशियल। तो देखिए कितना था 128 और कितना हो गया 138, 128 से लेके 138, मतलब कितने का चेंज हुआ 10 का।
दस का आया। दस।
और चार्ज कितना है 3, कितना है 30, आंसर कितना हो गया 30।
Three thirty. Thirty joule.
और वर्क को किसमें नापते हैं जूल में, तो आंसर कितना हुआ 30 जूल। बोलिए कोई दिक्कत है क्या? बहुत ईजी क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, a lamp rated 100 watt at two twenty volt is connected to the main supply when current is drawn supply line, if the voltage is 220 volt. तो कह रहा है कि बताइए कि कितना करंट लेगा, ठीक है ना। देखिए कह रहा है 220 वोल्ट पे कितना करंट लेगा। अरे ये तो इतना सिंपल क्वेश्चन है। ऊपर 220 वोल्ट पे कितनी पावर दी है, 100 वाट दी है, दी कि नहीं दी है?
Yes sir.
220 volt पे कितनी पावर दी गई है, 100 वाट। तो चलिए इसको सॉल्व कर देते हैं। 220 वोल्ट पे 100 वाट है तो एक अपने पास फॉर्मूला होता है P equal to V I. क्या होता है P equal to V I, बिल्कुल उससे सॉल्व कर दीजिए तो P equal to होता है वी आई।
V I.
ओके, हाँ, पावर कितनी दी है 100 वाट, वोल्टेज कितना है 220, करंट है लापता निकालना है तो I equal to 100 बटे दो सौ बीस, बोलिए सौ नो, जीरो जीरो कैंसिल, दस बटे बाईस कर दीजिए, आंसर आ गया zero point four five ampere लगाना ना भूलें।
तो वी दो सौ बीस।
चलो डन।
डन।
चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यस ये देखिए, हाँ yes, a student decided to investigate reaction between the quick lime and water. लियो भाई आप लिखो ना लिखो, पहले ही मैं लिख देता हूँ। सी ए ओ क्विक लाइम, घर में लाया दिवाली का चूना और पानी मिलाया तो बुड़बुड़ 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 की आवाज निकली और बन गया खाई के पान बनारस वाला C A O H whole twice.
Select line. It.
बोले यस और no, C A O H whole twice बन चुका है। Yes, he took a small amount of the quick lime in the beaker with a glass rod, then he added water slowly. He observed that the temperature rises as the reaction produce. आप देखता है कि इसका टेम्परेचर बढ़ने लगता है और क्यों ना बढ़े, ये रिएक्शन कौन सी होती है, एक्सोथर्मिक। कौन सी रिएक्शन होती है, और साथ ही साथ ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन है।
Exothermic.
कौन सी रिएक्शन है, combination. Formation of the slaked lime by the reaction of chemical oxide with water, है ना, बाय द रिएक्शन ऑफ, बिल्कुल सही बात है, फॉर्मेशन बनता है। अब देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है, क्वेश्चन कह रहा है what he may conclude from this investigation. बताइए कौन सी, क्या इन्वेस्टिगेट कर सकता है। आंसर वो इन्वेस्टिगेट कर सकता है कि ये रिएक्शन कौन सी है, एक्सोथर्मिक। कौन सी है, एक्सोथर्मिक। बोलिए ऐसा नो।
Having.
हाँ, name the reaction takes place, ये कौन सी रिएक्शन है, यहाँ पर आपको बताना है कौन सी रिएक्शन हो रही है, तो ये कॉम्बिनेशन है और साथ ही साथ कौन सी है, एक्सोथर्मिक। कौन सी है, exothermic. Write the equation of the reaction involve, भाई साहब मैंने पहले ही लिख दी है। और क्विक लाइम का आपको यूज बताना है, तो घर में व्हाइट वॉश के लिए किसका उपयोग होता है, क्विक लाइम का। किसका होता है, क्विक लाइम का।
C S
और रोड जब आपकी बनती है, जब आपके रोड बनते हैं, रोड बनते हैं तो रोड में भी क्विक लाइम का पाउडर डाला जाता है, डस्ट के फॉर्म में डाला जाता है, जिससे रोड, रोड चिकने हो जाए, रेड क्या हो जाए, चिकने हो जाए।
का है वो हो जाए।
समझ में आ गया ना। और आपके स्कूल में भी कभी रैली वैली हुआ करती है तो वो क्विक लाइम का बॉर्डर बना करके, है ना, यस यस, दिवाली में भी पोतते हैं, वो मैंने बता दिया ना, व्हाइट वॉशिंग।
अपन दिवाली वाले नहीं।
चलो भाई तो आंसर देख लेते हैं इसी बात पे।
लियो भाई साहब, हाँ क्या है पहला, ही concluded that the reaction is vigorous, बहुत तेजी से रिएक्शन होती है और क्या प्रोड्यूस करती है, हीट प्रोड्यूस करती है। क्या प्रोड्यूस करती है, हीट प्रोड्यूस करती है। The reaction takes place is known as the combination reaction which is exothermic in nature. ये दिखा है देखिए भाई साहब, सी ओ कैल्शियम ऑक्साइड होता है जिसका नाम है क्विक लाइम, सॉलिड फॉर्म में होता है, एच टू ओ मिला दो लिक्विड फॉर्म में वाटर बन जाएगा, C O H whole twice aqueous form में, और heat C O H whole twice को बोलते हैं स्लैग लाइम, जिसको मैं बोलता हूँ खाई के पान बनारस वाला, है ना। C A O is use for the white washing. C A O calcium oxide जो होता है वो किसमें यूज होता है, व्हाइट वॉशिंग में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, बायोलॉजी का है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए अगला क्वेश्चन आप लोग पढ़ लीजिए। Ruby cross pure breed pea plant, तो पी प्लांट वाला क्वेश्चन है, मतलब ये बायो का मेंडल एक्सपेरिमेंट वाला क्वेश्चन है। जल्दी से इसको पढ़ करके आप लोग इसका जवाब दीजिए कि इसका जवाब क्या होगा। डन करिए इसको। चलिए क्वेश्चन नंबर 39 करते हैं। देखो भाई साहब एक बाउल बना हुआ है और यहाँ पे आपने कोई पेंसिल डुबा रखी है और ये देखिए यहाँ पर पेंसिल की डायरेक्शन थोड़ी चेंज हो गई क्योंकि रिफ्रैक्शन हो रहा है। क्या पढ़ते हैं क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए भाई साहब क्या कह रहा है question, in an experiment a pencil is partially immerse with water as shown in the above figure. तो देखिए क्या लिखा हुआ है, a pencil is partially immerse in water as shown in the above figure, the pencil inside the water appears to be bent. Okay, मतलब यहाँ से जो पेंसिल है मुड़ी हुई दिखाई देती है। There is a phenomenon by which light ray bends towards the normal or away from the normal based on the direction of the light rays from rarer to denser or denser to rarer. The speed of the light is this. ठीक है ना। चलिए ये तो इसने जानकारी दे दी भाई साहब, मतलब कौन सा क्वेश्चन, केस, केस बेस्ड, क्या है ये केस बेस्ड, तो पूरा केस सुना दिया। अब आगे कहता है based on the text and data given the above paragraph the phenomenon light causes bending in the pencil inside a water. भाई फिनोमिनन का नाम लिखा है, बहुत ही सिंपल है, रिफ्रैक्शन। क्या है ये, रिफ्रैक्शन। तो पहला आंसर है रिफ्रैक्शन। चलिए अगला क्वेश्चन है, if refractive index of the glass is 1.5 then what is the speed of the light glass in the glass medium. देखो भाई कह रहा है कि अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो ग्लास का है, है ना, what is the speed of light in glass medium.
two into ten की power eight.
देखिए भाई साहब, तो आपके पास क्या होता है, A mu g, A mu G equal to V air upon V glass, होता है कि नहीं होता है, V air upon V glass.
G. Yes.
और ए म्यू जी का मतलब क्या होता है, mu g upon mu A, mu g upon mu A. और वेलोसिटी की एयर में क्या होती है, सी होती है, सी मतलब थ्री इंटू टेन की पावर एट। और आपको ग्लास में स्पीड निकालनी, निकालनी कि नहीं निकालनी।
हाँ वो गिवन
चलिए तो म्यू जी की वैल्यू रख दो भाई, म्यू जी की वैल्यू कितनी, 1.5।
one point five.
Air का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होता है, 1 इक्वल टू सी मतलब सी, और वी जी का मान सी मतलब थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड।
One. Second.
बोलो यस और नो।
Yes.
और अपॉन में कितना है यहाँ पे वी ऑफ जी निकालना, निकालना है ना, इसको ऊपर लेकर के आ जाओ, वी जी ऊपर आ जाएगा, इसको नीचे थ्री इंटू टेन की पावर एट के नीचे कौन चला जाएगा, 1.5। बच्चों सब लोग जानते हो कि डेढ़ का डबल क्या होता है, 3 होता है कि नहीं होता, डेढ़ का दो गुना क्या होता है, 3 होता है कि नहीं होता। तो आंसर कितना आ गया, टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। मतलब कांच के अंदर लाइट की स्पीड होगी कितनी होगी, टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। ये देख लो बिल्कुल आ रहा आंसर, चमक रहा है कि नहीं चमक रहा है, है ना, बिल्कुल सही है। तो याद रखना बच्चों फार्मूला, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फार्मूला वन म्यू टू जो मैंने पढ़ा रखा है, equal to mu two upon Mu one, first medium के रिस्पेक्ट में सेकंड मीडियम का equal to V one upon V two.
Mu one.
Okay, ये फार्मूला अगर आपको बनता है तो क्वेश्चन कहीं नहीं जाएगा। बोलो डन।
चलिए यस, अगला क्वेश्चन देखिए, पहला पार्ट क्या था? पहला पार्ट था, इसको बोलते हैं रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। क्या बोलते हैं? Refraction of light. Third part कहते हैं, third part, <clears throat> yes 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 yes, what property of the light remains unchange. भाई साहब जैसे रिमेन्स अनचेंज, एक ही प्रॉपर्टी है सिग्नल की जो अनचेंज रहती है, उसको बोलते हैं फ्रिक्वेंसी। क्या बोलते हैं? फ्रिक्वेंसी। फ्रिक्वेंसी आधार कार्ड होती है, आधार कार्ड कभी बदलता नहीं है, तो इसलिए फ्रिक्वेंसी चेंज नहीं हुआ करती है। रेयर से डेंसर जाए, डेंसर से रेयर जाए, कहीं से कहीं जाए, कभी फ्रिक्वेंसी चेंज नहीं होगी। तो ये देखिए, when the light ray goes from the one medium to the another medium then its frequency remains unchange. Okay done, clear हो गया। चलिए अगला question, how the light rays bend when goes from air to water. अरे भाई साहब एयर क्या है? रेयरर है, और वाटर क्या है? डेंसर है, तो क्या होगा आंसर? टुवर्ड्स द नॉर्मल। तो ये देखिए एयर से वाटर गई है, क्या हो गया? टुवर्ड्स द नॉर्मल. इस तरीके से दोस्तों बड़े ही सक्सेसफुली तरीके से, बड़े ही प्यार से, बड़े अच्छे से ये हमारा पेपर डन हो चुका है। और ऑलमोस्ट हमसे सारे क्वेश्चन अगर बायो के छोड़ दिए जाएँ, है ना, तो बायो के क्वेश्चन यदि छोड़ दिए जाए तो मुझे कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं लगा जो डिफिकल्ट आया हो। सारे फिजिक्स के, केमिस्ट्री के सारे।